Hello student, welcome back to examतक। Student, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें तथा यदि आप बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Class 10th Science का vvi objective question, जो कि ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आप वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है, चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है। चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है। सबसे पहले हम जानेंगे चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है। और जैसे हम जानते हैं, एक जो मैग्नेट होता है, मैग्नेट स्टूडेंट अपने चारों तरफ स्थित जो आयरन की जो पीस होती है, जो लोहे की पीस होती है, उसे अपनी ओर क्या करता है, अट्रैक्शन करता है। तो उसकी एक लिमिट होती है कि वह उतना ही डिस्टेंस तक लोहे को अपनी ओर आकर्षित कर सकता है, उससे ज़्यादा डिस्टेंस यदि आती है तो उसे आकर्षित नहीं कर सकता है। यानी चुंबक की चारों ओर का वह क्षेत्र जहाँ तक चुंबक अपना प्रभाव डालता है, उसे हम लोग चुंबकीय क्षेत्र कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पूछ रहा है कि चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है। चार ऑप्शन है हमारे पास, गॉस, वेबर, हेनरी, डोमेन। तो स्टूडेंट चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक होता है वेबर। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से आपका सही हो जाएगा, वेबर। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकेंड, फोटोग्राफिक कैमरे का अभिदृश्यक लेंस होता है। ठीक है, आपने फोटोग्राफिक कैमरा देखा होगा, तो उसमें जो आगे की ओर जो लेंस लगा रहता है, अभिदृश्यक जो लेंस लगा रहता है, वह किसका बना होता है? अवतल लेंस का, उत्तल लेंस का, उभयोत्तल का, या इसमें से कोई का नहीं। तो स्टूडेंट फोटोग्राफिक कैमरे में जो लेंस लगा रहता है वह उत्तल लेंस का बना होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से आपका सही हो जाएगा, उत्तल लेंस। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा है, ई बराबर एम सी का स्क्वायर को प्रतिपादित किसने किया? ई बराबर एम सी स्क्वायर को प्रतिपादित किसने किया?
रदरफोर्ड ने, आइंस्टाइन ने, नील्स बोर ने या एनरिको फर्मी ने। यहाँ सबसे पहले हम बता दें कि E equal to M C square क्या है, यह एनर्जी का फॉर्मूला है, ठीक है। जब मास की ह्रास होती है, जब द्रव्यमान की कमी होती है तो वहाँ एनर्जी उत्पन्न होती है, ठीक है। तो इस फॉर्मूले को प्रतिपादन किसने किया था? इस फॉर्मूले को प्रतिपादन किया था आइंस्टाइन ने, ठीक है। यह आइंस्टाइन का नियम है, E equal to M C का स्क्वायर, इस नियम को आइंस्टाइन ने प्रतिपादित किया था। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं, हम नेक्स्ट क्वेश्चन हम चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोल रहा है कि थोरियम के नाभिक को बदला जा सकता है। थोरियम के जो नाभिक होते हैं उनको बदला जा सकता है, किस चीज़ में बदला जा सकता है? यूरेनियम में, प्लूटोनियम में, पोलोनियम में या रेडियम में। तो स्टूडेंट हम आपको बता दें कि थोरियम के जो नाभिक होते हैं उनको प्लूटोनियम में बदला जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से आपका सही जाएगा, प्लूटोनियम में। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन में चलते हैं। बोल रहा है कि फ्यूज के पदार्थ का होना चाहिए। फ्यूज आपके घरों में फ्यूज लगा रहता है, तो फ्यूज के जो पदार्थ होते हैं वह कौन सा मैटर, उनकी जो मैटर होती है वह कैसा होना चाहिए? उच्च प्रतिरोध का होना चाहिए, निम्न प्रतिरोध का होना चाहिए, या उच्च नम्यता का होना चाहिए, या उच्च गलनांक का होना चाहिए। तो फ्यूज जो होता है वो स्टूडेंट वो निम्न गलनांक का होना चाहिए, ताकि आवश्यकता से अधिक करंट का यह प्रभाव होता है तो वह क्या करता है, वो खुद को गला लेता है, ठीक है। और जब वह खुद को गला लेता है तो दो, दो कनेक्शन, दो पॉइंट की जो कनेक्शन होती है वह ऑटोमेटिक कट जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, next question, question number six बोल रहा है निम्न विद्युत चुंबकीय तरंगों में किसकी आवृत्ति अधिकतम होती है? एक्स किरण की, एक्स वन किरण की, पराबैंगनी किरण की या अवरक्त किरण की। तो स्टूडेंट अवरक्त किरण जो होती है इनकी आवृत्ति सबसे अधिकतम होती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से हमारा सही हो जाएगा, अवरक्त किरण की। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि ऊर्जा का क्षय कम होता है, ऊर्जा का क्षय कम होता है क्या में? दिष्ट धारा में, प्रत्यावर्ती धारा में, दोनों प्रकार की धारा में, या इनमें से कोई नहीं। तो दिष्ट धारा में स्टूडेंट यहाँ पे ऊर्जा का क्षय सबसे कम होता है। दिष्ट धारा आपको पता है, आपने पढ़ा होगा एसी करंट क्या होती है, डीसी करंट क्या होती है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग।
अगला क्वेश्चन है, तरंग अपसर्व्य कही जाती है जब उसकी आवृत्ति हो। ठीक है, तरंग को हम अपसर्व्य कब कहते हैं? जब उसकी आवृत्ति 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच हो, या 20 हर्ट्ज से अधिक हो, या 20,000 हर्ट्ज से अधिक हो, या 20 हर्ट्ज से कम हो। तो स्टूडेंट, हम तरंग को अपसर्व्य तब कहते हैं जब उसकी जो आवृत्ति होती है, उसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है क्या होती है, 20 हर्ट्ज से कम होती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा हमारा, 20 हर्ट्ज से कम हो। यदि तरंग की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से कम होगी तो हम उसे बोलेंगे यह अपसव्य आवृत्ति है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन है, यदि तरंग की लंबाई का मान आधा कर दिया जाए, ठीक है, तरंग जो है उसकी जो मान है, उसकी जो वैल्यू है, उसको हम लोग आधा कर देते हैं, तो ध्वनि का वेग क्या होगा? तो जो ध्वनि का जो वेलोसिटी होगी उसमें क्या परिवर्तन होगा? आधा हो जाएगा, दोगुना हो जाएगा, अपरिवर्तित रहेगा, या चार गुना हो जाएगा। तो स्टूडेंट, यदि हम तरंग की जो लंबाई है इसकी वैल्यू को यदि हम आधा कर दें तो उसकी जो ध्वनि का जो वेग होगी वह आधा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आधा हो जाएगा। यानी तरंग की वैल्यू को हम आधा करते हैं तो उसकी ध्वनि का वेग भी आधा हो जाएगा। ठीक है, यानी यहाँ से स्पष्ट होता है कि जो ध्वनि का जो वेग होता है वह तरंग की लंबाई पर डिपेंड करता है। तरंग की लंबाई जितनी अधिक होगी ध्वनि का वेग उतना ही ज़्यादा होगा। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए बोलता है कि ध्वनि तरंगे हैं, ध्वनि तरंगे हैं, ध्वनि तरंगे या कौन सी तरंग है? अनुदैर्ध्य है या अनुप्रस्थ है या विद्युत चुंबकीय है या इनमें से कोई नहीं है। तो ध्वनि तरंगे या अनुदैर्ध्य तरंग होती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से हमारा सही होगा, अनुदैर्ध्य तरंग। क्लियर है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन है, गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की होती है। ठीक है, गोलीय दर्पण की जो फोकस दूरी होती है, फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की कितनी होती है? आधी होती है, दोगुनी होती है, या तिगुनी होती है, या उसकी चार गुनी होती है। तो गोलीय दर्पण की जो फोकस दूरी होती है वो उसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, हाफ। सही है। F equal F by यहाँ से इसका फॉर्मूला क्या बनेगा, R equal to, sorry sorry F equal to R by two, F equal to R by two. Clear है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। अगला क्वेश्चन है कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब होता है। ठीक है, यह क्वेश्चन ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं। बोले कि उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब जो होता है वह कैसा होता है, वास्तविक और सीधा होता है, या वास्तविक और उल्टा होता है, या काल्पनिक या सीधा होता है, या काल्पनिक और उल्टा होता है। तो अवतल दर्पण द्वारा जो बना जो प्रतिबिंब होता है स्टूडेंट, वह काल्पनिक तथा सीधा होता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ से सी हमारा सही हो जाएगा, काल्पनिक तथा सीधा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु बम आधारित है, परमाणु बम आधारित है, यह किस पे आधारित है? नाभिकीय संलयन पे। नाभिकीय संलयन में आपको पता है कि दो बड़े नाभिक मिलके एक छोटे, नहीं, दो हल्के नाभिक मिलके एक बड़े नाभिक का निर्माण करते हैं। नाभिकीय विखंडन में क्या होता है, एक बड़े नाभिक टूटकर दो हल्के नाभिक का निर्माण करते हैं। ठीक है, ये कौन डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। या नियंत्रित नाभिकीय विखंडन से होता है, या अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन से होता है, या इसमें से सभी से होता है। तो परमाणु बम जो होता है स्टूडेंट, वह अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। ठीक है, परमाणु बम जो है वह अनियंत्रित नाभिकीय विखंडन पे आधारित है। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हाइड्रोजन बम आधारित है, हाइड्रोजन बम, ठीक है, हाइड्रोजन बम आधारित है, किस पे आधारित है? नाभिकीय विखंडन पे, नाभिकीय संलयन पे, या नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन दोनों पे, या इसमें से कोई नहीं। तो स्टूडेंट हाइड्रोजन बम जो है वह नाभिकीय संलयन पे आधारित है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से हमारा सही होगा, नाभिकीय संलयन। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं, वो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोले कि सिलिकॉन तथा जर्मेनियम अर्धचालक होते हैं, एक संयोजी या त्रिसंयोजी या पांच संयोजी या चतुर्थ संयोजी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चतुर्थ संयोजी। ठीक है, चतुर्थ संयोजी जो होते हैं वह सिलिकॉन तथा जर्मेनियम अर्धचालक होते हैं। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर सोलह हमारा है, बोला कि पानी के ऊपर तेल परत का चमकना उदाहरण है, किसका उदाहरण है? परिकिरणन का, अपवर्तन का, परावर्तन का या व्यक्तिकरण का। तो स्टूडेंट पानी के ऊपर जो तेल होता है, तेल की परत जो होती है वह चमकता है, इसका उदाहरण है व्यक्तिकरण का। ठीक है, व्यक्तिकरण का यह एग्जाम्पल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, धूप के चश्मे की पावर होती है। ठीक है, जो लोग धूप में चश्मे पहन के जाते हैं उस चश्मे की जो पावर होती है वह कितनी होती है? जीरो डायोप्टर, एक डायोप्टर, दो डायोप्टर या तीन डायोप्टर। तो धूप में पहने जाने वाली जो चश्मे होती है उसकी पावर होती है जीरो डायोप्टर, यानी वह बिना पावर का होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का क्या कारण है? यानी प्रकाश का बिखरना, प्रकाश वायुमंडल में प्रकाश जो है वो बिखर जाती है, आखिर इसका कारण क्या है? यह कौन से कारण से बिखरता है? धूल कण के कारण, जल वाष्प के कारण, हीलियम के कारण या कार्बन डाइऑक्साइड के कारण। तो स्टूडेंट वायुमंडल में प्रकाश के जो विसरण होता है वो होता है धूल कण के कारण। ठीक है, प्रकाश में धूल कण होती है जिसके कारण क्या होती है, हमें प्रकाश जो होती है वह विसरण करती है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर उन्नीस हमारा है, पास्कल किसकी इकाई है? पास्कल किसकी इकाई है? दाब की, ऊर्जा की, कार्य की या बल की? तो स्टूडेंट पास्कल किसकी इकाई है? दाब की, यानी प्रेशर की। इसका फॉर्मूला क्या होता है? P equal to F by A. ठीक है, यानी एकांक क्षेत्रफल पर जो बल लगता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? दाब कहते हैं। ठीक है, तो पास्कल किसकी इकाई है? दाब की। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन। बोले कि प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होगी? प्रकाश की गति जो है वह सबसे कम किसमें होती है? कांच में, निर्वात में, जल में या वायु में? तो इसमें प्रकाश की जो गति होती है वह सबसे कम किसमें होती है? कांच में। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, कांच में। क्लियर है? अगला क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर कैसे पहुंचती है? चालन द्वारा, विकिरण द्वारा, संवहन द्वारा या परावर्तन द्वारा? तो सूर्य की जो ऊष्मा होती है वो पृथ्वी पे पहुंचती है विकिरण के द्वारा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, विकिरण के द्वारा। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य है। ठीक है, रेफ्रिजरेटर जो होती है, रेफ्रिजरेटर में जो थर्मोस्टेट होती है उसका क्या कार्य है? तापमान कम करना, हिमायन ताप को बढ़ाना, या एक समान ताप को बनाए रखना, या गलनांक को घटाना। तो स्टूडेंट रेफ्रिजरेटर में जो थर्मोस्टेट होते हैं उसका काम होता है एक समान ताप को बनाए रखना। ठीक है, थर्मोस्टेट क्या करता है, वह जो टेम्परेचर जो होती है रेफ्रिजरेटर में उसको एक समान बनाए रखती है। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुद्ध जल का क्वथनांक फ़ारेनहाइट स्केल पे क्या होगा? शुद्ध जल का क्वथनांक जो होता है वो फ़ारेनहाइट स्केल पे कितना होता है? हंड्रेड फ़ारेनहाइट, एक सौ चार फ़ारेनहाइट या दो सौ बत्तीस फ़ारेनहाइट या दो सौ बारह फ़ारेनहाइट। तो शुद्ध जल का जो क्वथनांक होता है स्टूडेंट वह दो सौ बारह फ़ारेनहाइट होता है। कितनी? दो सौ बारह फ़ारेनहाइट। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से सही जाएगा हमारा दो सौ बारह फ़ारेनहाइट। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। बोल रहा है उड़ते हुए हेलीकॉप्टर में ऊर्जा होती है। ठीक है, जो हेलीकॉप्टर जो उड़ रही है उसमें कौन सी ऊर्जा होती है? केवल स्थितिज ऊर्जा, केवल गतिज ऊर्जा, या स्थितिज और गतिज दोनों होती है, या इनमें से कोई नहीं। तो स्टूडेंट जो हेलीकॉप्टर जो ऊर्जा होती है उसमें स्थितिज और गतिज दोनों ऊर्जा होती है। ठीक है, वो अपने स्थिति को बनाए रखता है तथा गति भी करता है। ठीक है, तो वो इसमें स्थितिज और गतिज दोनों ऊर्जा पाई जाती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, तड़ित चालक बनाया जाता है। तड़ित चालक आप जानते हैं वह बड़े बड़े भवनों में, स्कूलों में लगाया जाता है, जिससे वज्रपात से हमें सुरक्षा प्रदान करती है। वह कौन सा मेटल का बना होता है? लोहे का, एल्युमिनियम का, तांबा का या इस्पात का? तो स्टूडेंट जो हमारी जो तड़ित चालक होती है वह तांबे का बनाया जाता है। किसका? तांबे का बनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, तांबे का। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। बोला कि किस यंत्र का काम डायनेमो के कार्य का उल्टा होता है? किस यंत्र का जो काम होता है वह डायनेमो के कार्य का उल्टा होता है? ट्रांसफर का, मोटर या रेफ्रिजरेटर या जनरेटर। तो डायनेमो का उल्टा कौन होता है? मोटर। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से हमारा सही हो जाएगा, मोटर। क्लियर है स्टूडेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, वेंचुरी मीटर से ज्ञात करते हैं। वेंचुरी मीटर से क्या नापते हैं? जल का पृष्ठ तनाव, जल का आयतन, जल का घनत्व या जल की प्रवाह की दर। तो वेंचुरी मीटर से हम लोग मापते हैं जल की प्रवाह की दर, ठीक है, जल कितनी स्पीड से प्रवाह हो रही है, ठीक है, इस हम लोग मापते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, जल की प्रवाह की दर। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, एक लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर जा रही है, ठीक है, एक जो लिफ्ट है एक समान वेग से वह ऊपर की ओर जा रही है, तो उसमें स्थित स्थित व्यक्ति का भार क्या होगा, उसमें क्या परिवर्तन होगा? उसकी भार बढ़ जाएगी या उसकी भार घट जाएगी या अपरिवर्तित रहेगा या इनमें से कोई नहीं। तो स्टूडेंट जब एक लिफ्ट जो है वह एक समान वेग से ऊपर जा रही है तो उसमें जो व्यक्ति जो खड़ा होगा उसका जो भार होगा वह अपरिवर्तित रहेगा, ठीक है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। उनतीस, पढ़े कि विद्युत धारा का पता लगाने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं? विद्युत धारा का पता लगाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? एम्पियर का, एमीटर का, स्टेबलाइजर का या इनमें से कोई नहीं। तो स्टूडेंट विद्युत धारा का पता लगाने के लिए हम लोग एमीटर का उपयोग करते हैं, ठीक है। और एग्जाम में कभी-कभी पूछा जाता है कि एमीटर को हम लोग परिपथ में किस क्रम में जोड़ते हैं, तो इसे हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, और वोल्ट मीटर को हम लोग समानांतर क्रम में जोड़ते हैं, ठीक है। एक नंबर वाले क्वेश्चन में अधिकतर यह पूछा गया है, तो आप इसे अच्छे से याद रखें। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए अगला क्वेश्चन है, उष्मा का सर्वोत्तम चालक है। उष्मा का सर्वोत्तम चालक है जल, पारा, एल्कोहल या ईथर। तो उष्मा का सबसे सर्वोत्तम चालक इसमें है पारा, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पारा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इकाई है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसकी एसआई मात्रक होती है? ऊर्जा की, ताप की, संवेग की या वेग की। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट यह ऊर्जा की एसआई मात्रक होती है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, ऊर्जा की। आप इसे याद रखते चलें या आप इसे कॉपी पे लिखते चलें, ऊर्जा की एसआई मात्रक होती है इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, गैस के अणुओं की गतिज ऊर्जा किस ताप पर शून्य होती है? गैस की अणुओं की जो गतिज ऊर्जा होती है वह किस ताप पर शून्य होती है? जीरो डिग्री सेल्सियस पे, माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पे, सौ डिग्री सेल्सियस पे या सौ केल्विन पे। तो यहाँ से हमारी राइट आंसर हो जाएगी दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है, माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस पे गैसों की अणुओं की जो गतिज ऊर्जा होती है वह शून्य होती है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, पारे का तापमापी किस ताप तक प्रयुक्त हो सकता है? पारे का तापमापी किस ताप तक प्रयुक्त हो सकता है या कितना डिग्री तक माप सकता है? 260 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस, 360 डिग्री सेल्सियस या 500 डिग्री सेल्सियस। तो पारे की जो तापमापी होती है स्टूडेंट वह 360 डिग्री सेल्सियस तक प्रयुक्त हो सकता है। ठीक है, हम यहीं तक इसे यूज कर सकते हैं 360 डिग्री तक मापने के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, डायनेमो परिवर्तित करता है। डायनेमो क्या परिवर्तित करता है? उच्च वोल्टेज को निम्न वोल्टेज में, या विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, या यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, या निम्न वोल्टेज को उच्च ऊर्जा में। तो हम जानते हैं कि जो डायनेमो होती है वह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा ऐसे ही सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफर प्रयोग में आते हैं। ट्रांसफर प्रयोग में आते हैं केवल डीसी परिपथ में, केवल एसी परिपथ में, केवल एसी और डीसी में, या एकीकृत परिपथ में है। तो ट्रांसफार्मर प्रयोग में आते हैं सिर्फ केवल एसी परिपथ में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, बोला कि एक बार बराबर होता है। ठीक है, एक बार कितने पास्कल के बराबर होता है? Ten to power five pascal, ten to power seven pascal, ten to power five pascal, ten to power four pascal. तो स्टूडेंट एक बार जो होता है वह ten to power five pascal के ही बराबर होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे हल्का रॉन्ग हो गया है। ठीक है, तो आप यहाँ पे सिक्स है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, ten to power five pascal. Clear है? चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एंगस्ट्रॉम को अभिव्यक्त करने की इकाई है। ठीक है, एंगस्ट्रॉम को अभिव्यक्त करने की इकाई क्या है? समय, द्रव्यमान, तरंगदैर्ध्य या बल। तो एंगस्ट्रॉम को अभिव्यक्त करने की इकाई है तरंगदैर्ध्य। ठीक है, एंगस्ट्रॉम की एसआई मात्रा क्या होती है? तरंगदैर्ध्य होती है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश के वेग को सर्वप्रथम किसने मापा? प्रकाश के वेग को सर्वप्रथम किसने मापा था?
कॉपरनिकस ने, न्यूटन ने, रोनर ने या गैलीलियो ने? तो स्टूडेंट प्रकाश के वेग को सर्वप्रथम मापा था रोनर ने, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा हमारा, रोनर ने। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल का सीजीएस मास्टर मात्रक क्या होता है? बल का सीजीएस मात्रक क्या होता है? न्यूटन, केल्विन, डाइन या डेसिबल? तो स्टूडेंट बल का जो सीजीएस मात्रक होता है वो होता है हमारा डाइन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, डाइन। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चालीसवां क्वेश्चन है हमारा, ताप का एसआई मात्रक है। ताप का एसआई मात्रक है degree Celsius, degree centigrade, angstrom या केल्विन। तो ताप की एसआई मात्रक क्या होती है? केल्विन। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा, केल्विन। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला कि विद्युत आवेश का मात्रक क्या है? विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? हेनरी, कुलोम, एम्पियर या ये सभी। तो विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? कुलोम, जिसे हम लोग सी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी सही है हमारा, कुलोम। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, किसी गैस का आयतन प्रसार गुणांक हमेशा होता है। किसी गैस का आयतन प्रसार गुणांक हमेशा होता है, क्या होता है? ऋणात्मक होता है, शून्य होता है, एक शून्य के बीच में होता है या एक से ऊपर होता है। तो किसी गैस का आयतन प्रसार जो होता है स्टूडेंट वो हमारा ऋणात्मक होता है, ठीक है, यानी माइनस में होता है। क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला कि पृथ्वी का द्रव्यमान है, पृथ्वी का द्रव्यमान कितना है? चार ऑप्शन है हमारे पास, three into ten to power यहाँ पे one kilogram, six into ten to power पंद्रह kilogram, six into ten to power चौबीस किलोग्राम या seven into ten to power तीस किलोग्राम। तो स्टूडेंट हमारी जो पृथ्वी की जो द्रव्यमान है वह six, six into ten to power चौबीस किलोग्राम, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा हमारा, six into ten to power twenty four kilogram, सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, भूस्थिर उपग्रह का आवर्तकाल होता है। भूस्थिर जो उपग्रह होते हैं उनकी आवर्तकाल होता है, कितना होता है? अट्ठाईस घंटे, बारह घंटे, छः घंटे या चौबीस घंटे। तो भूस्थिर उपग्रह जो होते हैं स्टूडेंट उनकी जो आवर्तकाल होती है होती है चौबीस घंटे। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, चौबीस घंटे। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, और स्टूडेंट यह क्वेश्चन आपके लिए है, ठीक है, आपको इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। लिफ्ट की खोज किसने की? लिफ्ट की जो खोज है वह किसने किया था? बियर्ड ने, फैराडे ने, एडिसन ने या ओटिस ने? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तथा स्टूडेंट अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें।